कि तो यहां पर एड्रेस ऑफ ऑपरेटर जो है वह हम लोग स्कैनफ में भी यूज कर रहे थे जिसमें हम लोग कोई भी इंपुट लेते थे अपने स्क्रीन से और वह उस वेरियेबल के एड्रेस विलाके स्टोर हो जाता था तो सेम वैसे हम लोग यहां पर भी इस एम को सपोर्ट करने के लिए पर्मेट इसपार यहां पर यूज करना होता है पर्शन यू परसंट यू करेंगे तिक ढीट करेगा किसी भी बीड्रेस अपने स्क्रीन के आप कि यहां पर हम लोग एक ग्सामपल देखते हैं इसे हम लोग समझते अध्रस ऑप्रेटर को तो यहां पर हमने सबसे पहले एक वेरीबल ले लिया है नंबर और हमने उसको फिफ्टी से इनिशलाइस कर दिया है फिर उसके बाद हमने यहां पर प्रिंट अफ लगाया हम क्या करेंगे यहां पर नंबर की वैल्यू प्रिंट करेंगे और नंबर का एड्रेस हम प्रिंट कर कर दिया अब हम लोग यहाँ पर प्रिंट प्रिंट में लगाए और यहाँ पर Hi लिखने यह गोनीद्रीन बेल्ड मठी कॉमा एड्रेस ऑफ नंबर इस परसेंट यू सा अगर हम लोग अट्रेस स्टर्ट करने तो हम लोग यहां पर सेंट यू का यूस करते हैं अगर हमने हां पर इंटरस पेस POW्राटर यूश ही ताभ लोग enorm ओर कौमा वन है आपकर अंबर दो आउटपूट हम लोगों कुछ इस प्रकार से मिलेगा वैली ओफ नमबर इस फिफ्टी जो नमबर यह एक्च्वल वैल्यू है और वह यहां परसेंट डी के प्रिंट करेगा क्योंकि वह इंडीजर यहां पर उसका वैल्यू प्रिंट हो गया फिर कॉमा देखेंगा एड्रेस के साथ में यहां पर प्रिंट करते हैं मतलब एड्रेस ऑफ ऑपरेटर के साथ में अगर हम लोग किसी भी वेरियेवल का एड्रेस प्रिंट करेंगे उस केस पर हम लोग यहां पर्मेट स्पैसिपार यूज करते हैं परसेंट यू का हम यहां पर यूज करेंगे तो कुछ इ यह था एड्रेस ऑफ ऑपरेटर जिसको हम लोग एम परसेंट से रिप्रेजेंट करते हैं अपने सी प्रोग्राम में प्रोगोंटर देट इस इस नॉट असानग तो अनल वाली अगर कोई भी एक पॉइंटर बनाया कोई भी एक पॉइंटर का हमने आप एक पी पॉइंटर हमने बना लिया तो इसके अंदर क्या च्टोर हो सिर्फपर सिफ एड्रेस स्टोर अगर जो पॉइंटर है वह रिफरेंश का वैल्यू टोर जब लोग कि किसी भी प्रोग्रामिंग लेंगे अगर हम लोग बात करेंगे तो उस लिफरेंस में हम लोग या तो कोई डाल सकते मींज आडरेस टाल सकते या दूसरी बंदी हो सकती नल पर यह कैसी वेली विल्यों होती जो कि एक ंटी मेली मतलब खाली वेल्यों को डिफाइन करती है यहां सकते अगर हमारे पास कोई भी एड्रेस नहीं है उस पॉइंटर में सेव करने के लिए यह स्टोर करने के लिए तो उस टाइम पे हम लोग उसमें नल वैल्यू असाइन कर सकते हैं अगर हमारे पास कोई भी वैल्यू नहीं है कोई भी एड्रेस किसी भी वेरियबल का एड्रेस अवलेबल नहीं है उस pointer में store करने के लिए तो हम लोग वहां पर क्या assign कर सकते हैं हम लोग वहां पर नल assign कर सकते हैं नल एक value होती है ठीक है नल क्या होती है एक value होती है जो मतब एक blank या फिर empty value को represent करती है empty मतब खाली ठीक है उसके अंदर value है लेकिन वह actual value कुछ नहीं है ठीक है तो उसको हम लोग नल से रिप्रेजन करते हैं जैसे सब्सक्राइब जरुख सबूर्स इसके को सब्सक्राइब नहीं था लेकिन लोग कि उसके अंदर घुल रिक तो अगर हम लोग कोई भी पॉइंटर बनाते हैं उसके अंदर कोई भी एड्रेस डालने मतलब कोई भी एड्रेस टोर करने का अवलेबल नहीं है तो उसके से में लोग नल से इनिशलाइज तो नल भी यह वैल्ली होती है तो वाइबा में भी कुछन पूछा जाता है वाट इ स्वेल्यू होगी और हम लोग नल को एम्नी वैल्यूशर रिप्रेसेंट करते हैं ति यहां पर पोंटर में इसका क्या काम है तो पॉइंटर में काम यहीं है कि एड्रेस अगर शापर नहीं होगा तो उसके सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यहाँ अगर हम लोग कुछ-कुछ सब्सक्राइब करते हैं तो उसके अंदर बहुत सारे आप लोग बुक्स में भी देखोगे या फिर पढ़ेंगे वहां पर देखोगे तो बहुत सारे इस नल की वैल्यू को जीरो कहा गया है ठीक है लेकिन एक्चुल में जीरो से रिप्रेजेंट हम लोग नल को नहीं कर सकते हैं कभी भी ठीक है क्योंकि हर सिस्टम अलग-अलग होते हैं ठीक है अलग-अलग टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम सी यूज होते हैं ठीक है अलग-अलग टाइप की प्रोग्रामिंग यूज होती है तो सभी जगे वहां जीरो को अपलाई नहीं किया जा सकता जीरो क्यों और हम लोग उस पोइंटर को इंटीजर कर देंगे तो आइडरी स्टोर स्ब्सक्राइब तो इंटीजर वैल्यों ही समझेगा है म منसे ऐड्रtać उसके अंदर स्टोर होना था लेकिन हमने का कविए वहांव हर लेकिन जिरों यह नहीं जिखे तो उसमें एक रिफरेंस टाइब का ही डेटा सच्टोर हो सकता कोई दूसरे डेटा टाइप का डेटा स्टोर नहीं किया जा सकता तो यहाँ पर किसी को बोलते हैं हम लोग नलॉब किसी भी count अगर हम लोग किसी भी कुल को नल से निचलाइस कर देते मतलब उसके अंदर कोई एड्रेस अवलेबल नहीं है लेकिन हम लोग उसको नल से निश्लाइज कि एन यू डबल लनल तो उसको हम लोग यहां पर बोलते हैं तो तो दिखिए अगर हमने कोई भी अगर क्यां पॉइंटर बनाना है जैसे मैं कोई भी फॉइंटर बनाता हूं इसे क corazón M मेंस इंटीजर वैल्यू का एड्रेस ही सिर्फ और सिप्स यहां पे स्टोर मैं कर सकता हूं और भी कोई दूसरे डेटा डाइब का मैं एड्रेस टोर नहीं कर सकता मतलब अगर मैं इंटीजर का पॉइंटर बना रहा हूं तो सिर्फ और सिफ इंटीजर वेरियबल का ही एड्र टरह miners है गांक अगर मैं अध्रत का कोई बनाता हूं तो सिर्फ पर से coolest का ही एड्रेस को स्टोर कर सकता हूं लेकिन अगर मैं कुछ ऐसा पॉइंटर बनाना चाह हूं जिसमें मैं कोई भी देटा टाइप के रेद्रे स्टॉर कर पाऊं के मैं कोई कैसा पॉंटर बनाओं जिसमें कोई भी दूब्हीस स्टोर करना चाहता हूं सिंगल पॉइंटर पे तो यह पॉसिबल अगर हम लोग इंटीचर का बनाते हैं या फिर हम लोग डबल का बनाते हैं तो यह चीज पॉसिबल नहीं होती है कि तो उसके हम लोग क्या करेंगे कर एक वोईड़ पोईंटर हम लोग बना लगे तो बना लिए लिए लेद न aur और यहां पर लगाते हैं एक और यहां पर लगाएंगे पी इस प्रकार से वॉइड पॉइंटर हमने बना लिए जिसका डेटा टाइप वॉइड है तो वॉइड जनरली एक जनरल डेटा टाइप होता है जो हर एक डेटा टाइप को सपोर्ट कर लेता है कि जेनल डेटाइब दब होता है जो हर डेटाइब को सब और गार मैं इसमें इंटीजर कि जैसे मैंने कोई भी एक इंटीजर बरिल बनाया मैंने इंट एक्स बना लिया ये एक नॉर्मल वेरियेबल है ठीक है अगर मैं इस पॉइंटर पी में पॉइंटर पी में मैं एक्स का एड्रेस स्टोर करता हूं एड्रेस ओफ एक्स तो अब यहां पर जो पॉइंटर पी है वो इंटीजर टाइप का बन जाएगा मतलब वह एक्च्वल वंस्कुल टैप या लेकिन एक्स ता staff का एड्रेस इसके अंदर स्टोर हुआ तो एक्स की स्टाइप का है इंटीजर टैप प्वेंश कैन उब twee जो है वह एड्रेस करेगा और यह जो वॉइड यहां पर दिखा हुआ है ठीक है अब वो इंटीजर जैसा भी है ठीक है अब क्या बन जाएगा वो इंटीजर बन जाएगा अगर मानके चलो मैं एक विरीबल और बनाता हूं अब इसी सेम पॉइंटर में मैं यहां पर लिखता हूं पॉइंटर पी इक्वल टू एम पर्सेंट ओफ एक ठीक है मैंने अब यहां पर क्या कर दिया पहले हमने यहां पर इंटीजर इंटीजर एक्स का मैंने यहां पर एड्रेस टॉर किया था पॉइंटर पी में अब मैं यहां पर क्या करा हूँ फ्लोट ऐफ में अब वह कौन से टॉब कर रहा है वह फ्लोट टैप करेंगा अ लिका तो को फॉइड ज्नालाइज पॉइंटर होता है जो एक जनरल डेटरटाइप को सपोर्ट करता है उसकी उसके अंदर हम लोग अपर सकते हैं तक बूतव तक हुंद आर्टरव कर सकते हैं उसमें हम लोग क्यारेक्टर कोता है जो एक जैनरल डेंट跟大家 हगा यो सभी दूसरे टेटा टाइप को सपोर्ट करता है यह दूसरे डेटेटिब को सपोर्ट करता है मींस कि अगर हम उसमें इंटीजरा टैप के घ्रीवल का इड्रेस करेंगे तो कर लेगा फ्लोट का ऑफ स्टोर कर लेगाँ कोई भी डेकल टेट णीश टयेड्ड कर सकता है कि तो यहां पर हम लोग अगर कभी चश्व को प्रोग्राम बनाते हैं जिसमें Kin लोग पोइंटर की पड़ती कि लोग सिंगल पॉइंटर यूज करें और मल्टीपल डेटा टैपस की वैल्जी सों मुझ वहाँ पर स्टोर करेंगे एिन थे के हैं तो यहाँ पर लोग इसका से तक प्रकार से हम लोग वन सकते हैं और उसके की बात करें तो यहां पर हैं लोग लिखते हैं वॉइर स्क्य कर नेमि तो इस प्रकार से हम लोग एक वॉइड पॉइंटर डिक्लियर कर सकते हैं ठीक है फिर उसके बाद यहां पर हम लोग एक एक्जाम्पल्स दिखते हैं यहां पर सबसे बहले यहां पर मैंने एक इन्टीजेर आई बनाया और उसको मैंने नाएं से इनिसलाइज कर दिया फिर पॉ बनाया है वॉइड टाइप का मैंने बनाया है वॉइड टाइप का ठीक है यह हमारा वॉइड पॉइंटर अब यहां पर नेक्स लाइन पर हम लोग देखते हैं मैंने इस पी को निश्लाइज किया जो पी हमारा था कि गभी पेफको मैंने इसंते हैं एफ़ी क्या है एफ़ी है फ्लोर पॉइंटर और पी क्या है इंतिंक की जो है वह इंटीजर है फलोट तो कभी भी टाइप का ने मैं हुआ यहाऊं पाएगा कि इंटीजर में सिर्फ और सिर्फ इंटीजर कर पाइगा वह फ्लोट टाइप के डेटा टाइप के एड्रेस को स्टोर नहीं कर पाएगा तो यह हो जाएगा इनकरेक्ट नहीं है फिर उसके बाद यहां पर एफ पी को हम लोग इनिश्टाइज की एम परसेंट आई से आई क्या है एक इंटीजर टाइप वेरियेबल है जिसमें वैल्यू है नाइन ठीक है एड्रेस ओफ आई हमने यहां पर दिया एड्रेस ओफ आई मतलब यह इंटीजर डेटाइप का है और एफ पी जो हमने बनाया ह है फ्लोट डेटाइप का है यहां पर जो हमने फ्लोट डेटाइप को कॉइंटर है तो कभी वह इंटीजर वेरियेबल का एड्रेस स्टोर नहीं कर पाएगा तो यहां पर यह भी इनकरेक्ट हो जाएगा कि नेक्स्ट यहां पर लाइन में दिया है पीटी एर एक पॉइंटर है उसको हमने फ्लोट टाइप का है तो यहां पर प्लोट टाइप को पाइंटर है वह कोई भी डेटा टाइप के वेरियेबल के एड्रेस को स्टोर कर सकता है है तो यहां पर मैंने उसको फ्क के साथ है भी चंप कर दिया कर दीकिंटक ऊंपयों चीश्ट पॉइंटर है उसका वह एड्रेस स्टोर कर पाएगा भी है तिक है फिर उसके बार नेक्स्ट है यहां पर मैंने एक और लिया पी टी आर को मैंने एफ पी से इनिशलाइज किया था अब हम लोग उसको फ्लोट पॉइंटर से इनिशलाइज कर रहे हैं तो इसका डेटा टाइप फ्लोट तो वह फ्लोट पॉइंटर का भी एड्रेस वहां पे श्टोर कर पाएगा नेक्स्ट आते हैं यहां पे PTR M% of I, अब हमने यहां पे क्या किया है, PTR में, pointer PTR में हमने क्या स्टोर कर दिया, address of I जो था हमारा एक normal variable था, जिसमें value है 9, हम लोग ने इस I का address स्टोर किया, इस PTR में, तो यहां पे हम लोग साफ साफ देख सकते हैं कि जब हम लोग एक बोईड पॉंटर बनाते हैं, तो इसमें हम लोग किसी भी डेटा टाइप के value को या फिर किसी भी data type के address को हम लोग वहां पे स्टोर कर पाते हैं, तो यही एक advantage होता है एक बॉइट पॉंटर का कि हम लोग किस प्रोग्राम रन होने के बाद में हम लोग प्रोग्राम रन होने के बाद में हम लोग वहां पर किसी भी वेरियेबल पर हम लोग मैमोरी असाइन करते मतलब उसको और ज्यादा मैमोरी देते हैं तो यहां पर मैलोग और कैलोग फंक्शन जो होते हैं जो डायनामिक मैमोरी अलोकेशन के लिए यूज किया जाता है वहां पर हम लोग इसको यूज करते हैं तो यह था वॉइड पॉइंटर इस एक्जामपल में हम लोग ने क्या किया है सबसे पहले मैंने यहां पर एक विरीवल यह मैंने बना लिया है जो की इक इंटीजर टैप है और उसको मैंने 56 से इनिशलाइस कर दिया कि इफ् teamwork से मैंने इनिशलाइस तर दिया ठीक है फिर उसके बाद मैंने आप एक का श्रेवल बना है जो खिक नॉर्मल वे का नौर्मल वेthankर ले मैंने उसको 4.5 से उसको нем बनाया है एक पी ठीएर नाम पर नाम कर दिया अब मैं यहांहें किया करता हूं इस कर R कोई देटा टाइप को च्टोर कर पाएगा तो हमने यहां पर इंटीजर टाइप के वरियेवल का एड्रेयस्ट टोर किया है इस पौlerinटर में जो की एक़ गोके फिर हमने यहां पर इसको प्रिंट करते अब जब हमने यहां पर प्रिंट किया कि यहां पर जो पौ het PTR है वो वॉइड टाइप है हम लोगों को इसको टाइप कास्ट करना पढ़ेगा हम लोग इसको टाइप कास्ट करेंगे मतलब इंटीजर में कनवर्ट करेंगे यहां पर अपर प्रिंटफ में हमने लिखा वैल्यू ओफ ए इस परसेंड डी और हमने यहां पे लिखा pointer ptr और इसको हमने यहां पर टाइप कास्ट किया है ताइप कास्ट करना मतलब हम लोग ने यहां पर उसको इंटीजर में चेंज किया है यह था वाइट टाइप का अब हम लोग किसमें चेंज कर दिए उसको इंटीजर टाइप में उसको चेंज करेंगे तब ही वो यहां पर अपनी वैल्यों को प्रिंट कर पाएगा तो यहां पर हम लोग कैसे लिख रहे हैं यह पॉइंटर पिटिया , जो है यह एस पॉइंट मतलब जो हमने एक इन डारेक्षन ऑपरेटर गया का है उसके बीची में हमने यहाँ पर वैल्यों को प्रिंट कि प्रक्राइब है फिर उसके बाद हमने यहां फे नेक्स्ट की एंब परसंट भी जो है वह फ्लोट टाइब का है वी जो है फ्लोट टाइब को सब वैल्यू है 4.5 हमने बीक अध्रेस पी ट्र में इसटोर किया फिर उसकी बाद यहां पर Color को प्रेंट के वैलियू ऑफ फ्रसेंट एफ तर्सेंट रइब जो है फ्लोंड के हम लहां लोग उसकरते हैं और यहां पे भी सेम वैसी हमने इसको फ्लोंट पॉंटर में में हमने चैंज कर दिया यह फिर हमने हम यहां पर क्या किया इस पॉइंटर में सी का एड़रस हमने याप स्टोर किया वैल्यू उओफसी इस परसंट सी और हमने अब इसको किसमें चेंशव किया है character pointer में हमने इसको चेंज कर दिया है तो इस प्रकार से हमें हमें यहां पर क्या कर सकते हैं वाइड pointer को कि हम लोग यूज कर सकते हैं अलग-अलग data type के address को store करने के लिए अलग-अलग data type address को store करने के लिए हम लोग यहां पर यूज़ कर सकते हैं तो इस प्रकार से हम लोग यहां पर तीन अलग-अलग इंटीजर फ्लोट और के विरीबल्स लिए और पॉइंटर पी टीहर में जो कि एक वॉइड पॉइंटर था हम लोग-अलग डेटा टाइप के एड्रेस को स्टोर किये और कंवर्ट करके उसको प्रिंट कर दिये हैं तो यहां पर हम लोग टाइप काश्ट करना कंबल सरी होता है ताकि हम लोग उस वैल्यू को प्रिंट कर सकें